आज मैं बनाने जा रही हूँ chocolate ice cream. ये मार्केट से भी बढ़िया बनकर तैयार होगी और बहुत ही आसान तरीके से बनकर तैयार हो जाएगी। अगर आप इसे एक बार बना लेंगे तो बच्चों को तो ये बहुत पसंद आएगी ही और बड़ों को भी ये बहुत अच्छी लगेगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर कीजिएगा और आने वाली नई रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं इस रेसिपी को बनाना। तो यहाँ पर मैं ले रही हूँ दो कप दूध, मतलब आप देख सकते हैं इसे आधा लीटर दूध है। इसमें से थोड़ा सा मैंने दूध रख लिया है, ये बिना बॉईल किया है और फैट वाला मिल्क है ये। और यहाँ कॉर्नफ्लोर लिया है एक चम्मच, तो एक चम्मच कॉर्नफ्लोर मैं इस बाउल में डाल देती हूँ। तो हमें फुल फैट मिल्क ही लेना है, तो आइसक्रीम वगैरह में वो काफ़ी अच्छा रहता है। इसमें मैंने ये जो दूध थोड़ा सा रखा था वो इसमें मैं ऐड कर रही हूँ। तो दूध जो है ध्यान रखें आप ठंडा ही हो, गर्म दूध हमें नहीं लेना है वरना इसमें लम्स पड़ जाएंगे। और कॉर्नफ्लोर देखिए मिक्स हो गया, ये काफ़ी जल्दी मिक्स हो जाता है। अब यहाँ पर मैं इसमें ऐड कर रही हूँ कोको पाउडर, क्योंकि हम chocolate आइसक्रीम बना रहे हैं तो मैं इसमें दो चम्मच कोको पाउडर डाल रही हूँ। ये अनस्वीटेंड है, यानी इसमें बिल्कुल भी शुगर नहीं है। तो इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि इसमें कोई लम्स ना रहे। और वैसे जब हम इसे बॉईल करेंगे तो कोई भी इसमें लम्स नहीं रहेंगे। तो इस तरह से ये भी आसानी से मिक्स हो गया है। अब जो ये कॉर्नफ्लोर का मिक्सचर है ये भी मैं इसमें ऐड कर दूँगी। तो इसे हमें हिलाते हुए डालना है क्योंकि ये जो कॉर्नफ्लोर है वो नीचे बैठ जाता है। तो आसानी से अब हम इसे मिक्स कर देंगे। अब इसमें डाल रही हूँ मैं शुगर, तो वन फोर्थ कप शुगर मैं इसमें डाल रही हूँ, यानी चार बड़े चम्मच है। तो अब आप अपने टेस्ट के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं चीनी की मात्रा। तो इसे मैंने सारे मिक्सचर को एक कढ़ाई में डाल दिया है। अब हम इसे बॉईल करेंगे और 10 से 12 मिनट के लिए हम इसे बॉईल करेंगे ताकि क्या है कि जो इसमें जो वाटर कंटेंट है वो रिड्यूस हो जाए, क्योंकि जो चीनी है वो भी अपना पानी छोड़ेगी और दूध में ऑलरेडी पानी का कंटेंट होता ही है। तो हमें इसे रिड्यूस करना है ताकि जो हमारे आइसक्रीम है बहुत ही सॉफ्ट और अच्छी बनकर तैयार हो। तो देखिए धीरे धीरे गाढ़ा होता जा रहा है। यहाँ दस मिनट हो चुके हैं। स्लो गैस पे हमें ये सब करना है। तो अगर आप इस पे चलो को ऐसे उल्टा करेंगे तो देखिए इस पर एक कोटिंग सी आ रही है ना, बस अब हमें गैस को बंद कर देंगे और इसे थोड़ा चलाते रहेंगे। अगर हमने छोड़ दिया ये थोड़ा सा जल सकता है, इसलिए थोड़ा सा चलाते हुए अब मैं इसमें डाल रही हूँ हाफ टी स्पून वनीला एसेंस। आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं क्योंकि इसमें चॉकलेट का ऑलरेडी फ्लेवर है। अगर है तो आप इसमें ज़रूर डालिए। अब रूम टेम्परेचर पे जब ये ठंडा हो जाएगा तब हम इसे मोल्ड में ट्रांसफ़र करेंगे। तो ये काफ़ी ठंडा हो चुका है रूम टेम्परेचर पर। तो आइसक्रीम मोल्ड में मैं इसे डाल रही हूँ। आप चाहें तो जिस किसी में भी जमा सकते हैं, जो डिस्पोजेबल ग्लास वगैरह आते हैं उसमें भी इसे जमा सकते हैं।
तो जो थोड़ा सा मिक्सचर बच गया है वो मैं इसमें आइस डिस्पोजेबल जो आइसक्रीम के जो कप आते हैं उसमें डाल रही हूँ। तो इस तरह से एल्यूमिनियम फॉइल से हम इसे कवर कर देंगे ताकि जो है इसमें आइस वगैरह ना जमा हो। और सेंटर में हम एक स्लिट लगा देंगे ताकि हम इसमें स्टिक डाल सकें। वैसे आइसक्रीम के साथ जो आती है वो भी आप इसमें डाल सकते हैं, लेकिन मैं ये वुडन स्टिक यूज़ कर रही हूँ। इससे क्या है कि बिल्कुल मार्केट वाला लुक आएगा। बच्चों को तो वही सब अच्छा लगता है। तो इस तरह से अब इसे हम फ्रीज़र में रख देंगे, या तो ओवरनाइट या सात आठ घंटे के लिए। तो मैंने यहाँ जमने के लिए इसे छोड़ दिया है। तो मैं यहाँ इसे नेक्स्ट डे चेक करूँगी। आप चाहें तो सात ही आठ घंटे में भी इसे देख सकते हैं। तो लीजिए, बनकर तैयार होगी हमारी बहुत ही मज़ेदार आइसक्रीम। और थोड़ा सा आप इसे पानी में डिप कीजिए कुछ सेकंड्स के लिए बस, ताकि ये आसानी से निकल आए। लेकिन गर्मी काफ़ी है तो इसे निकालते ये पिघल सकती है। लेकिन मैं वीडियो बना रही हूँ, इसलिए मैं आपको ये दिखा रही हूँ। तो लीजिए, मज़ेदार आइसक्रीम बनकर तैयार हो गई है। और मैंने इसे खाया, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी है ये। तो ये कप वाली आइसक्रीम भी मैं इसमें से निकाल देती हूँ। लग रही है ना कितनी मज़ेदार। बस बच्चों को तो हर चीज़ चॉकलेट की चाहिए, तो उनके लिए आप फटाफट बनाइए, ये बड़ों को भी बहुत ही पसंद आएगी। तो अब देर किस बात की है, जल्दी से बनाइए और मुझे कमेंट कीजिए कि आपकी ये कैसी बनी। और जल्दी से जल्दी अपने फ्रेंड्स और फैमिली में इसे शेयर कीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए। तो चलो मिलते हैं नई रेसिपी के साथ।